दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में 22 अप्रैल तक हो सकती है हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार झारखंड में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है, जिससे बना एक टर्फ पश्चिम से असम की ओर जा रहा है। इससे झारखंड में 22 अप्रैल तक हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। झारखंड के पूर्वी एवं मध्य भाग में बादल छाए रहेंगे और गर्जन हो सकता है। इस दौरान हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। 22 अप्रैल को हवा की गति 40 से 50 किलोमीटर हो सकती है। 23 से मौसम फिर शुष्क हो जाएगा। बड़ी खबर है, मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के प्रीमियम के लिए जारी हुआ 100 करोड़। झारखंड की जनता को आसानी से आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ मिले, इसलिए बीमा कंपनी को अभी 100 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। इसके अलावा और भी राशन कार्ड बनाने की तैयारी है। साथ ही झारखंड में संभावित कोरोना की संभावित चौथी लहर से निपटने के लिए भी सरकार तैयारियों में जुटी है। झारखंड में रोपवे दुर्घटना की जांच के लिए बनाई गई उच्च स्तरीय कमेटी। झारखंड सरकार ने देवघर के त्रिकुट पर्वतीय क्षेत्र में केबल कार हादसे की जांच के लिए एक उच्च उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया है। केबल टूट जाने के बाद 60 से अधिक लोग फंस गए थे। वहीं इस घटना में तीन लोगों की जान चली गई थी। झारखंड पर्यटन विभाग की एक अधिसूचना में कहा गया है कि समिति दो महीने में अपनी रिपोर्ट देगी और इसके अध्यक्ष 10 अप्रैल की घटना की जांच में मदद के लिए देश के किसी भी संस्थान के किसी भी विशेषज्ञों विशेषज्ञों को आमंत्रित कर सकते हैं। चार सदस्यीय समिति की अध्यक्षता वित्त विभाग के प्रधान सचिव, पर्यटन सचिव, राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान धनबाद द्वारा नामित प्रतिनिधि करेंगे। झारखंड पंचायत चुनाव में मतदान कर्मियों को मिलेंगे चार चार पैकेट ओआरएस। बड़ी खबर है। झारखंड पंचायत चुनाव में इस बार मतदान दल को गर्मी से राहत देने के लिए ओआरएस के पैकेट दिए जाएंगे, वह भी एक नहीं प्रति व्यक्ति चार चार पैकेट। जिला स्तर पर मतदान दल को सामानों की जो बोरी थमाई जाएगी उसमें शामिल सामानों की सूची में ओआरएस के सोलह पैकेट भी शामिल हैं। चूँकि मतदान दल में चार लोग शामिल होते हैं, इसलिए हर सदस्य को चार पैकेट ओआरएस दिए जाएंगे। यह उन्हें निर्जलन से बचाएगा। इसके साथ मेडिकल किट भी होंगे। यही नहीं, मतदान दल को कोरोना संक्रमण से बचाव का भी ख्याल है। तभी तो मतदान दल को जो सामान दिए जाएंगे उसमें ग्लव्स, सैनिटाइजर, मास्क, साबुन भी शामिल होंगे।
झारखंड के प्लस टू विद्यालयों में जल्द होगी लैब असिस्टेंट की भर्ती। झारखंड के 230 प्लस टू स्कूलों के प्रयोगशाला में कर्मचारी नियुक्त करने की तैयारी की जा रही है। इन विद्यालयों में लंबे समय से कर्मचारी नहीं है, जिसके कारण से विद्यार्थियों को प्रैक्टिकल करने में असुविधा होती है। प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति के लिए स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग की ओर से नियुक्ति का प्रस्ताव कार्मिक विभाग को भेज दिया है। खबरों को माने तो लंबे समय से झारखंड के प्लस टू स्कूलों में लैब टेक्नीशियन और असिस्टेंट नहीं है। लैब में कर्मचारियों की कमी के कारण विद्यार्थी सही तरीके से प्रैक्टिकल वर्क नहीं कर पा रहे हैं। हालाँकि इस परेशानी को दूर करने के लिए स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग की ओर से कदम उठाया जा रहा है। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर है, बॉलीवुड अभिनेत्री राखी सावंत के खिलाफ रांची में दर्ज हुआ मामला। बॉलीवुड अभिनेत्री राखी सावंत के खिलाफ झारखंड की राजधानी रांची के एसटीएससी थाने में केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की ने मामला दर्ज कराया है। कहा है कि राखी सावंत ने आदिवासी महिलाओं का मजाक उड़ाया है। उन्होंने कहा कि इन दिनों राखी सावंत का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें राखी सावंत स्वयं के लुक को आदिवासी लुक बता रही हैं, साथ ही अश्लील हरकत करती दिख रही हैं। राखी सावंत के इस हरकत से आदिवासी समाज को ठेस पहुँचा है। आदिवासी समाज के लोगों का कहना है कि हमारे समाज में महिलाओं को काफ़ी सम्मान दिया जाता है, लेकिन राखी सावंत की इस हरकत से आदिवासी महिलाओं के सम्मान में ठेस पहुँचा है। इससे हमारे समाज के लोगों में काफ़ी आक्रोश है। देश में बीते 24 घंटों में दो गुने हुए कोरोना के मामले। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने बुधवार को कहा कि भारत में बीते 24 घंटों में कोरोना वायरस के दो हज़ार सड़सठ नए मामले सामने आए हैं। मंगलवार को एक दिन पहले दर्ज किए गए संक्रमणों की संख्या से बुधवार के दैनिक आंकड़े दोगुने हैं, वहीं छियासठ फीसदी अधिक हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार मंगलवार को बारह मामले और एक मौत हुई थी। वहीं बुधवार को आंकड़ों के अनुसार दो सौ सड़सठ नए मामले सामने आए और 40 लोगों की कोविड 19 से मौत हुई है। इस दौरान पंद्रह लोग कोरोना से रिकवर हुए हैं। बीते 24 घंटों में कोरोना सक्रिय मामलों के 480 सक्रिय मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद वर्तमान में कोविड 19 एक्टिव मामलों की कुल संख्या 12,340 हो गई है। वहीं देश में कोरोना के कुल संक्रमण मामलों की संख्या चार करोड़ तीस लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ चौरानबे है। एक दिन में कोरोना के दो सौ सड़सठ नए मामले सामने आए। देश में कोरोना से अब तक चार करोड़ पच्चीस लाख तेरह हजार दो सौ अड़तालीस लोगों की रिकवरी हुई है। वहीं कोविड 19 से कुल जान गंवाने वालों की संख्या पाँच लाख बाईस हजार छः है।
बड़ी खबर है, लालू की जमानत पर सीबीआई ने लगाया अड़ंगा। चारा घोटाले में डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी के मामले में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव की जमानत याचिका पर सीबीआई ने अड़ंगा लगा दिया है। लालू प्रसाद यादव ने झारखंड हाईकोर्ट में जमानत की याचिका दायर कर रखी है। सीबीआई ने इस याचिका पर अपना जवाब कोर्ट में दाखिल कर दिया। सीबीआई ने कोर्ट में दिए गए लिखित जवाब में लालू की जमानत के आधार को गलत करार दिया है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव फिलहाल चारा घोटाले के डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी के मामले में ही सजायाफ्ता होकर जेल में बंद हैं। लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले के पाँच मामलों में सजायाफ्ता हो चुके हैं, लेकिन चार मामलों में उन्हें जमानत दी जा चुकी है। दो महीने 21 फरवरी को पहले उन्हें डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए की अवैध निकासी के मामले में कोर्ट ने पाँच साल कैद की सजा सुनाई थी। इस मामले में वे सजायाफ्ता होकर फिलहाल दिल्ली के एम्स में इलाज करा रहे हैं। बड़ी खबर है, चिकित्सा उत्पादों के लिए भारत लॉन्च करेगा आयुष हॉलमार्क। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को कहा कि भारत जल्द ही पारंपरिक चिकित्सा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए आयुष चिन्ह जारी करेगा, जो देश के आयुष उत्पादों की गुणवत्ता को प्रामाणिकता प्रदान करेगा। हील इन इंडिया की बात करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत जल्द ही उन लोगों के लिए एक विशेष आयुष वीजा श्रेणी शुरू करेगा जो इलाज के पारंपरिक तरीकों के लिए देश आते हैं। पीएम मोदी ने यहां महात्मा मंदिर में तीन दिवसीय वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार सम्मेलन का उद्घाटन किया। आईएमएफ ने घटाया भारत का जीडीपी ग्रोथ अनुमान। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ ने मंगलवार 19 अप्रैल को 2022-23 के लिए भारत की विकास दर को घटाकर 8.2 प्रतिशत कर दिया, जबकि जनवरी के पूर्वानुमान में यह 9 प्रतिशत था। इसके अलावा रूस यूक्रेन के बीच चल रहे संघर्ष का हवाला देते हुए आईएमएफ ने 2022 के लिए वैश्विक आर्थिक विकास के अपने पूर्वानुमान को घट, भी घटाकर 3.6 प्रतिशत कर दिया है, जो कि इसके पहले के पूर्वानु पूर्वानुमान की तुलना में शून्य दशमलव आठ प्रतिशत की कमी है। आईएमएफ ने अपनी जनवरी की रिपोर्ट में सात दशमलव एक प्रतिशत की तुलना में 2023-24 के लिए भारत के विकास के अनुमान को घटाकर 6.9 प्रतिशत कर दिया। 2023 के लिए वैश्विक विकास पूर्वानुमान को पहले के अनुमानित 3.8 प्रतिशत से घटाकर 3.6 प्रतिशत कर दिया गया। देश में एक से ऊपर हुई कोरोना संक्रमण की आर वैल्यू। देश में तीन महीने में पहली बार आर वैल्यू एक से ऊपर पहुंच गई है। आर वैल्यू के एक से ऊपर होने का मतलब है कि संक्रमण का प्रसार तेजी से हो रहा है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि इससे डरने की जरूरत नहीं है, सतर्क रहने की आवश्यकता है।
बीते हफ्ते यानी 12 से 18 अप्रैल के बीच यह एक दशमलव शून्य सात प्रतिशत थी। इससे पहले के हफ्ते में यह शून्य दशमलव नौ तीन थी। जनवरी में आर वैल्यू एक से अधिक दर्ज की गई थी। 16 से 22 जनवरी के हफ्ते में यह एक दशमलव दो आठ थी। देश के कई राज्यों में टेम्परेचर गिरने की भविष्यवाणी। अप्रैल महीना काफ़ी तप रहा है। हालांकि भारतीय मौसम विभाग ने देश में प्री मानसून गतिविधियों के असर से कई राज्यों में तापमान गिरने का पूर्वानुमान लगाया है। मौसम की कुछ गतिविधियां सक्रिय होने से मौसम में यह बदलाव आ रहा है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार देश के कई हिस्सों में प्री मानसून गतिविधियों के चलते तापमान में कुछ हद तक की कमी आएगी। अगले 24 घंटों के दौरान पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तरी राजस्थान, मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों, विदर्भ और झारखंड के अलग अलग इलाकों में लू की स्थिति बनी हुई है, लेकिन इसके बाद इसमें कमी आ सकती है। 21 और 22 अप्रैल को पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, झारखंड के पूर्वी इलाकों और बिहार के साथ साथ पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में गरज के साथ धूल भरी आंधी और हल्की बौछारें पड़ने की संभावना जताई गई है। अगले 24 घंटों के दौरान पूर्वोत्तर भारत, तमिलनाडु के आंतरिक इलाकों और केरल में छिटपुट स्थानों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बरसात की संभावना है। पश्चिमी हिमालय पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंतरिक कर्नाटक, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश के दक्षिणी इलाकों में भी प्री मानसून गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है।